हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका कृष्णा पंचाल रसोई में। और आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। तो यहाँ मैंने एक कटोरी राइस ले लिए हैं, मैंने ये कोलम राइस लिए हैं। आप चाहें तो बासमती राइस या कोई भी राइस आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम चावल को दो से तीन बार पानी से वॉश कर लेंगे। और इसके साथ ही मैंने ले लिए हैं एक कटोरी फ्रेश मटर और दो मीडियम साइज़ के प्याज। तो सबसे पहले हम ले लेंगे कुकर, गैस ऑन कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून ऑयल। तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम डाल देंगे एक तेज पत्ता, दो लौंग, चार से पाँच काली मिर्च। तो पहले आप खड़े मसाले डाल लीजिए, आप जो भी डालना चाहते हैं। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे दो प्याज कटी हुई। तो मैंने यहाँ प्याज को रफली कट किया है। तो प्याज को हम हल्का गोल्डन होने तक फ्राई होने देंगे और मीडियम फ्लेम पे आप फ्राई कर लीजिए। तो बहुत ज़्यादा हमें जलाना नहीं है प्याज को। तो ये पुलाव फ्रेंड्स हम इंस्टेंट बना रहे हैं कुकर में और ये झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए प्याज थोड़ी भून गई है और इसमें हम डाल देंगे एक हरी मिर्ची स्लाइस की हुई। और अब हम थोड़े सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। तो बस प्याज को हमें इतना हल्का गोल्डन होने तक ही भूनना है। और अब मैंने इसमें ऐड कर लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। और थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे और मसाले को हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो इस तरह से आप मसाले को भून लीजिए। ये देखिए मसाला हमारा भून चुका है और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। तो काली मिर्च को मैंने दरदरा पीस लिया है। और इसके साथ ही हम ऐड करेंगे आधा चम्मच शाही बिरयानी मसाला। तो अगर आपके पास शाही बिरयानी मसाला नहीं है तो आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और इसके साथ ही हम डाल देंगे इसमें मटर। तो मटर को भी फ्रेंड्स हम दो से तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे तेल में।
तो देखिए मटर हमारे भून चुके हैं। और इसके साथ ही अब इसमें हम ऐड कर लेंगे चावल जो हमने धो के रखे हैं। तो चावल को फ्रेंड्स मैंने ज़्यादा भिगा के नहीं रखा है, पाँच से दस मिनट मैंने इसको छोड़ दिया था। तो इसमें हमने एक कटोरी चावल लिए हैं, तो मैं इसमें ढाई कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। तो एक बॉल मैंने डाल दिया, ये दूसरा बॉल और आधा कटोरी और हम ऐड करेंगे। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उबाल आने का इंतज़ार करते हैं। तो इसको फ्रेंड्स हमें तीन से चार मिनट खुले ही पकने देना है, पहले हमें कवर नहीं करना है इसको। तो आप बीच-बीच में इसे थोड़ा-थोड़ा चलाते रहें और इस दौरान आप नमक टेस्ट कर लें। अगर आपको नमक और ऐड करने की ज़रूरत है तो आप इसमें नमक डाल लीजिए थोड़ा सा। तो ये देखिए इस तरह से ही मैंने खुले-खुले ही चावल को बनाए हैं। और अब इसमें मैंने डाल दिया है अदरक और हरा अदरक और लहसुन का पेस्ट, और इसे भी हम मिला लेंगे। आप चाहें तो पेस्ट मसाले में भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम कुकर को कवर कर लेंगे और दो सीटी आने तक हमें हमें इसे पकाना है। तो मीडियम फ्लेम पे आप दो सीटी आने दीजिए। तो देखिए दो सीटी आ चुकी, कुकर हमारा ठंडा हो चुका है। और ये देखिए हमारा पुलाव एकदम से खिला खिला बनके तैयार हो गया है। और इसमें हम डाल देंगे खूब सारा हरा धनिया और हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मटर पुलाव बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स मटर पुलाव हमारा बनके तैयार है। आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और इस विंटर में आप ये मटर पुलाव एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। धन्यवाद।